बच्चा लोग कैसे हैं आप लोग? तो बच्चे आज हम पढ़ने वाले हैं first aid and health में पहला यूनिट का पहला chapter basic introduction of first aid, ठीक है। तो बच्चे चलिए देखते हैं कि आखिर में इसमें है क्या first aid. तो first aid की डिफिनेशन देख लेते हैं, हालांकि हमने पढ़ाया है इसके बारे में आपको। तो बच्चे first aid एक ऐसी प्रक्रिया है जो वहाँ अपनाई जाती है जहाँ पे कोई मेडिकल फैसिलिटी या डॉक्टर अवेलेबल नहीं है। तो जैसे आप देखेंगे कि अगर आप कहीं जा रहे हैं और वहाँ कोई एक्सीडेंट हो गया, किसी का सर फूट गया, तो आप क्या करते हैं कि रुमाल निकाल के सर बांध देंगे ताकि ब्लीडिंग वगैरह ना हो, और फिर उसके बाद जो है एम्बुलेंस वगैरह को कांटेक्ट करेंगे, ठीक है। तो ये जो उस व्यक्ति की जान बचाने के लिए आपने जो भी प्रक्रिया अपनाई, इसी को हम प्राथमिक चिकित्सा या first aid बोलते हैं, ठीक है। ऐसा आपके घरों में भी होता होगा, मम्मी लोग करती होंगी, बुखार वगैरह आ जाता है तो पट्टी वगैरह रख देती हैं, ठीक है। तो ये इसी को हम बोलते हैं first aid, ठीक है। अब बच्चे आप सबको पता होगा कि बहुत सारे डे सेलिब्रेट किए जाते हैं, तो उसी तरीके से जो है first aid डे भी सेलिब्रेट किया जाता है वर्ल्ड लेवल पे, ठीक है। तो ये कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है सेकेंड सैटरडे ऑफ सितंबर, यानी सितंबर महीने के दू-, दूसरे शनिवार को first aid डे हर साल मनाया जाता है, ठीक है। इसका मेन काम ये होता है कि ये लोगों को अवेयर करता है ताकि फर्स्ट एडर ज़्यादा से ज़्यादा हो सकें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की जान बचाई जा सके। अच्छा, अब बात कर लेते हैं कि आखिर में हिस्ट्री क्या है first aid की, कब से शुरू किया गया था। तो बच्चे आप सबको पता है कि प्राचीन काल में बहुत सारे जो हमारे यहाँ ऋषि मुनि हुआ करते थे और सभी जड़ी बूटी के माध्यम से लोगों की जो है हेल्प करते थे, लोगों को चोट वगैरह लगती थी, युद्ध वगैरह होते थे, तो कहीं ना कहीं वो लोग जो है कि अपना दवा वगैरह दे करके उन लोगों की जान बचाते थे, ठीक है। लेकिन बच्चे जो अभी जो है मॉडर्न युग में ये जो है कि अभी जो मॉडर्नाइजेशन हुआ first aid का, ये कब से शुरू हुआ? तो आपको बता दें बच्चे, तो आपको बता दें कि एक बार हुआ क्या कि जो स्विट्जरलैंड जिनेवा है, यूरोप का एक देश है, ठीक है, आप सबको पता होगा, वहाँ पे एक युद्ध हो गया उस एरिया में जिसका नाम था सेल्फेरिनो, ठीक है। सेल्फेरिनो जो युद्ध हुआ वो बहुत ही भीषण युद्ध था। वहाँ पे बहुत सारे सिविलियन जो थे, बहुत सारे जो मासूम बच्चे थे, बच्चियाँ थीं या जो आम नागरिक थे, उनको बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है, उनको चोट लगी, हाथ पैर कट गया या बहुत ज़्यादा जो है जानें चली गई उस दौरान। तो वहाँ पे एक बहुत ही बड़े बिजनेसमैन थे जिनका नाम था हेनरी डुनांट, ठीक है, हेनरी डुनांट। अब ये उस युद्ध से काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुए और लोगों की मदद करने का इन्होंने एक डिसीजन लिया और बहुत सारा पैसा इन्होंने खर्च किया और इन्होंने एक किताब लिखा जिस किताब का नाम था ए मेमोरी ऑफ सेल्फेरिनो, ठीक है, अ मेमोरी ऑफ सेल्फेरिनो। इन्होंने एक किताब लिखा और इसी किताब से प्रभावित होकर एक ना एनजीओ बनाया गया जिसका नाम था international committee of red cross, international committee of red cross, ठीक है। इन्हीं की किताब से प्रभावित होकर बनाया गया था और इन्होंने उन लोगों की बहुत ज़्यादा मदद की थी, बहुत ज़्यादा पैसा वैसा भी दिया था।
अब जब ये सोसाइटी बन गई international committee of the red cross, तो इसका फ़ायदा क्या हुआ? अब ये रेड क्रॉस एनजीओ क्या करने लगा, पूरे विश्व लेवल पे जहाँ भी कभी युद्ध हुआ करता था या जहाँ कहीं भी अगर आपदा आ गई, जैसे बाढ़ वगैरह आ गई, सूखा पड़ गया, यानी कि जहाँ भी लोगों को समस्या होती थी, जान माल की हानि हुआ करती थी, तो ये एनजीओ जा करके लोगों को राहत सामग्री देता है, ठीक है। तो राहत सामग्री देता है, वहाँ पे लोगों को जो है क्या करता है, दवाएं देता है। उसके बाद जो है कहीं ना कहीं खाद्य सामग्री और भी जो है चीज़ें देता है, इक्विपमेंट्स वगैरह उनकी सुरक्षा के लिए, ठीक है। अब जो है इसी को देखते हुए ये जो रेड क्रॉस सोसाइटी बनाई गई थी, तो इसी को अवेयरनेस फैलाने के लिए पूरे वर्ल्ड लेवल पे red cross, world red cross day भी मनाया जाने लगा। तो वर्ल्ड रेड क्रॉस डे जो है आप देखेंगे कब मनाया जाता है, तो ये आठ मई को मनाया जाता है, ठीक है। कब मनाया जाता है? आठ मई को मनाया जाता है रे, वर्ल्ड रेड क्रॉस डे। और फर्स्ट एड डे कब मनाया जाता है? सेकेंड सैटरडे ऑफ सितंबर, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछा गया था अभी एक एग्जाम में कि रेड क्रॉस डे कब मनाया गया, गवर्नमेंट एग्जाम में पूछा गया था अभी, ठीक है। तो चलिए अभी देखते हैं कि आगे इसमें जो हेनरी डुनांट थे, इनकी मदद से ये चीज़ें बनाई गई थी, इसी वजह से जो है इनको नोबेल प्राइज़ भी दिया गया था, इनको नोबेल पीस प्राइज़ भी दिया गया था, ठीक है। अब ये जो रेड क्रॉस सोसाइटी है काम कैसे करती है, तो इसके सेवन प्रिंसिपल है। रेड क्रॉस सोसाइटी के सेवन प्रिंसिपल हैं। और ये काम कैसे करती है, तो ये ह्यूमैनिटी के बेसिस पे काम करती है, यानी कि ये मानवता को लेकर के आगे चलती है, किसी से पार्शियलिटी नहीं करती है, न्यूट्रल रहती है, ठीक है, और इंडिपेंडेंट रहती है, यानी कि जो भी लोगों से हेल्प मिलती है उसी को लेकर के ये कहीं ना कहीं ये हेल्प करती है। ये वॉलेंट्री सर्विस दी जाती है इसमें, यानी कि जो भी व्यक्ति सेवा करता है तो उसे जोर ज़बरदस्ती नहीं करता है, वो अपने इच्छा से करता है सेवा, ठीक है। ये नहीं कि किसी को जान बचा करके पैसा मांगने लगे, तो ऐसा नहीं है, ये जो है वॉलंटियरी है। उसके बाद यूनिटी होनी चाहिए, यानी कि सब लोग मिल करके काम करते हैं तो ज़्यादा अच्छे से कर पाते हैं, ठीक है, और पूरे विश्व स्तर पे ये काम करती है, ठीक है। तो ये सात सेवन प्रिंसिपल थे। पूछा जाता है कि रेड क्रॉस सोसाइटी के कितने प्रिंसिपल हैं, तो आपको ये पूरे याद नहीं रखने हैं, लेकिन बच्चे आपको ये सेवन प्रिंसिपल बस जानने हैं कि इसके हैं, ठीक है। और इनको आपको अभी आपको पत-, बताया हमने कि नोबेल पीस प्राइज भी मिला था हेनरी डुनांट को, ठीक है। तो ये हो गया रेड क्रॉस सोसाइटी। अब इसी को जो है कहीं ना कहीं आगे चल के फर्स्ट एड माना जाने लगा, यानी कि इसी को जो है वर्ल्ड लेवल पे फर्स्ट, अ, जो है एड की ऑर्गेनाइजेशन कहा जाने लगा। इंडिया में भी इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी है, ठीक है, इंडिया में भी इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी है।
अब बच्चे फर्स्ट एड जो हम लोग देते हैं तो इसके उद्देश्य क्या होते हैं? तो ये जो फर्स्ट एड है ना, इसके छः उद्देश्य होते हैं, इसी को हम सिक्स पी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Six P. आप देखेंगे कहीं कहीं थ्री पी भी लिखा जाता है, तो थ्री पी दे तो भी ठीक है, सिक्स पी दे तो भी ठीक है। अब ये सिक्स पी क्या है बच्चे, हम इसी के ऊपर थोड़ा सा डिटेल में बात करेंगे। तो ये जो फर्स्ट एड हम देते हैं तो इसके छः एम होते हैं। पहला होता है प्रिजर्व लाइफ, ठीक है। प्रिजर्व लाइफ का अर्थ ये होता है कि यदि आप किसी को फर्स्ट एड देते हैं तो आपका पहला उद्देश्य होता है कि उस व्यक्ति की जान बचाई जा सके, ठीक है। अब जान बचाने में क्या कर सकते हैं, अब किसी को चोट लगी है तो हो सकता है उसे आप हॉस्पिटल पहुंचाएं, आप ब्लीडिंग हो रही है तो ब्लीडिंग को रोकें, या किसी भी तरीके से जो है आप उसकी हेल्प करेंगे। आप कहेंगे prevent, prevent the condition of worsening. Worsening यानी कि जो खराब कंडीशन है उस कंडीशन से उसको निकालने की कोशिश करेंगे, ठीक है। जैसे अगर मान लीजिए कोई जो है व्यक्ति अगर गिरा है, उसकी ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हो रही है तो आप उसको रोकेंगे, ठीक है, कपड़े वगैरह से बांधेंगे, ठीक है। बहुत ज़्यादा भीड़ लग गई है तो वहाँ से लोगों को हटाएंगे, ठीक है, और एरिया को सुरक्षित करेंगे। पहला काम ये होगा आपका, ठीक है। तीसरा बच्चा है इसमें प्रोटेक्ट। अब प्रोटेक्ट ऑफ द अनकॉन्शियसनेस यानी कि इसमें क्या होता है बच्चे कि अगर मान लीजिए कि व्यक्ति बेहोश हो गया है, ठीक है, तो उसको क्या करेंगे कि सबसे पहले उसके कपड़े थोड़े ढीले कर देंगे, टाई वगैरह पहना है तो वो थोड़ा ढीला कर देंगे, ठीक है। उसके बाद बच्चे क्या करेंगे, हम लोग उसको जो है हवा देंगे थोड़ा सा, यानी कि हवा आने देंगे, ठीक, ठीक है। तो आगे हम देखते हैं प्रमोट रिकवरी। अब प्रमोट रिकवरी में क्या करेंगे, प्रमोट रिकवरी में हम लोग क्या करेंगे, प्रमोट रिकवरी में करना यह है कि जो भी व्यक्ति होगा उसको रिकवरी पोजीशन में रखेंगे। अब जैसे मान लीजिए कि कोई व्यक्ति है, उसका हाथ अगर टूट गया है, टूट के ऐसे हो गया है, तो आप क्या करेंगे, खपच्ची बांध करके उसका हाथ सीधा करेंगे, यानी कि जिस पोजीशन में हम रख सकते हैं उसको ज़्यादा आराम मिले उसी पोजीशन में रखेंगे, ठीक है। प्रमोट रिकवरी के बाद होगा पेन रिलीफ। पेन रिलीफ में क्या करना है कि ऐसे पोजीशन में उस व्यक्ति को रखेंगे और उसको ऐसा ट्रीटमेंट देंगे कि उसको दर्द से थोड़ा राहत मिले, ठीक है। जैसे उसका हाथ पैर घुमा फिरा है तो उसको सीधे कर देंगे, ठीक से कर देंगे। छठवां है प्रोवाइड सेफ ट्रांसपोर्टेशन। इसमें क्या करना है कि जल्दी से ये सब सारी चीज़ें करने के बाद हम जो है उसे एम्बुलेंस बुला बुला करके या आसपास जो भी कोई ऐसी गाड़ी जा रही होगी जो कि हॉस्पिटल उसे सुरक्षित पहुंचा दे, तो उसका हम प्रयोग करेंगे। तो ये छः पी जो हैं आपको याद रखने हैं, ठीक है। बस ये पूछा जाएगा कि सिक्स पी जो है उनमें से कौन सा नहीं है, ऑप्शन में ये दिया जाता है, ठीक है। तो ये ध्यान से बस देख लीजिएगा। चलिए <clears throat> आगे चलते हैं। अब यहाँ पे देखिए वही चीज़ है कि एम ऑफ फर्स्ट एड में थ्री पी दिया हुआ है, कहीं कहीं थ्री पी देता है, कहीं कहीं सिक्स पी देता है। तो थ्री पी में भी वही चीज़ें दी हुई हैं। प्रिजर्व लाइफ में airway breathing circulation, A B C, airway breathing circulation. Prevent worsening में वही stop bleeding, treat shock, treat other injury, ठीक है। प्रमोट रिकवरी में क्या हो जाएगा, रिश्योर हो जाएगा, रिलीफ पेन हो जाएगा, हैंडल विथ केयर होगा, प्रोटेक्ट फ्रॉम हार्म हो गया। तो वही सब सारी चीज़ें हैं। तो थ्री पी में ये याद रख लीजिएगा, सिक्स पी में ऊपर, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं बच्चे। अच्छा, हम एक पूछेंगे, कहा जाता है कि फर्स्ट एडर कौन होता है? तो फर्स्ट एडर वो होता है जो कहीं से सर्टिफिकेट लिया हुआ हो, ट्रेन हो, ठीक है। जैसे अभी आप लोग पढ़ रहे हैं तो ये पूरा सिलेबस पढ़ने के बाद और प्रैक्टिकल वगैरह करने के बाद आप एक फर्स्ट एडर हो जाएंगे। हालांकि अगर डिप्लोमा वगैरह अगर कहीं से ट्रेनिंग वगैरह और अच्छे से करेंगे तो आप एक सर्टिफाइड जो है कहीं ना कहीं फर्स्ट एडर हो जाएंगे, स्कूल स्किलफुल। तो व्यक्ति जो भी ट्रेन लिया है उसे फर्स्ट एडर जो है कहा जाता है। जैसे ये व्यक्ति है, यहाँ पे देखिए फर्स्ट एड जो है दे रहा है इस बच्ची को या इस महिला को, तो ये जो है एक फर्स्ट एडर है, ठीक है। अब देखते हैं आखिर में फर्स्ट एडर जो होता है, यानी कि जो भी व्यक्ति अगर किसी को जब फर्स्ट एड दे रहा होता है तो उसकी क्वालिटी क्या-क्या होनी चाहिए। अब ऐसे ही तो फर्स्ट एडर कोई बन नहीं जाएगा, तो इसमें कुछ ना पॉइंट्स हमें याद रखने होते हैं बच्चे, ध्यान देना है आपको। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि क्या-क्या क्वालिटी जो है फर्स्ट एडर की होनी चाहिए। देखो बच्चे, इसमें पहला है गुड कम्युनिकेशन स्किल, ठीक है। गुड कम्युनिकेशन स्किल का अर्थ ये होता है कि जैसे कोई व्यक्ति है वो जो है सामने पेशेंट से अच्छे से बात कर सके, ठीक है। अब ये नहीं कि अलुल जलुल सी बातें करें कि कहाँ से आए हो, कहाँ जा रहे हो, ये नहीं। जैसे अब वो पेशेंट को अगर चोट लगी, एक्सीडेंट हुआ है, तो सीधे ये पूछना है कि कहाँ दर्द हो रहा है, कहाँ पे चोट लगी है, और इस तरह से वहाँ पे जो भीड़ है उसे हटा सके, इस तरह की भी चीज़ें वो कर सके, ठीक है। उसके बाद है ability to work in a team. Ability to work in a team का अर्थ ये हो गया कि एक टीम के साथ काम करने की जो है वो पर्सनालिटी होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि जो है कि सारा काम अकेले करने लगे, थक जाए या फिर काम भी ना कर पाए। तो सभी लोगों को जिसकी जो मदद हो, किसी को बोल दे भैया तुम थोड़ा फ़ोन कर दो पुलिस को, एम्बुलेंस बुला दो, या फिर जो किसी और है आसपास को किसी और को बुला दो, जो गाड़ी आ रही है उसे रुकवाओ। तो इस तरह से जब कोई के एक्सीडेंट हो गया है या कोई भी अगर ऐसी सिचुएशन होती है तो टीम वर्क करने से काम और आसान और अच्छे से हो जाता है, ठीक है। Ability to work under pressure. अब देखो बच्ची, ये बहुत ही बड़ी क्वालिटी है किसी भी व्यक्ति के अंदर होनी चाहिए फर्स्ट एडर के अंदर। यानी कि जब आप किसी को एक्सीडेंट के दौरान अगर उसकी हेल्प करते हैं तो वहाँ बहुत भीड़ लग जाती है और आपके ऊपर दबाव भी बहुत रहता है कि जल्दी से इसको ठीक करना है, बहुत शोर शराबा होता रहता है। तो कहीं ना कहीं <clears throat> आप देखेंगे प्रेशर आपके ऊपर रहेगा और इस प्रेशर में भी काम करने की एबिलिटी होनी चाहिए, ठीक है, तब आप अच्छे से काम कर पाएंगे।
लीडरशिप क्वालिटी होनी चाहिए, यानी कि आप जो भी हैं वहाँ पे सिचुएशन, आप भीड़ को हटा सकें, आपकी लोग बातें मानें, और वहाँ पे यदि आपको हाथ पैर जोड़ना हो तो वो भी जोड़ लें, किसी को मनाना हो मना सकें, तो ये सब लीडरशिप क्वालिटी होती है और ये एक फर्स्ट एडर में होनी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। ना नॉलेज देयर ओन लिमिट्स, यानी कि फर्स्ट एडर जो है उसको अपनी लिमिट पता होनी चाहिए, यानी कि सीपीआर कैसे देना है और कितना जो है हमें काम करना है, किस तरीके से हमें पेशेंट को ट्रीटमेंट देना है, कितना नहीं, किसके आगे नहीं देना है, ये सब सारी चीज़ें उसे ध्यान देना है, ठीक है। उसी तरह से ऑब्जर्वेंट हो गया, फिजिकल फिजिकली फिट होना चाहिए, ठीक है। वो सिचुएशन को देखकर समझ जाए कि किस सिचुएशन में किस तरह का व्यवहार करना है और खुद की शरीर ठीक ठाक हो ताकि व्यक्ति को उठाना पड़े तो उठा ले, ठीक है। तो क्विक थिंकर मतलब अच्छे से जल्दी से निर्णय ले सके, तो ये सब सारी जो क्वालिटी होती है फर्स्ट एडर के अंदर होनी चाहिए, ठीक है। अब <clears throat> अब जैसे मान लीजिए यहाँ पे किसी, यहाँ पे देखिए एक महिला है। अब ये महिला जो है लग रहा है ना कि ये अपना बाल में कुछ कर रही थी, जैसे हवा हवा दे रही थी अपने बाल में, ठीक है। अब इसको पता नहीं कैसे करंट वरेंट लग गया है, ये झुलमुला के गिर गई है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये फर्स्ट एडर जो है ये देखिए कितना समझदार है। पहली चीज़ तो ये ऐसा नहीं कि ये देखिए बहुत ही पेशेंस में रहा होगा। जैसे आपके घर में भगवान ना करे कभी किसी को करंट लगता है तो आप घबरा जाते हैं बहुत बार, तो उस समय जो है एक फर्स्ट एडर को शांत रहना बहुत ज़रूरी है और आसान समझदारी से काम तभी ले पाएगा जब शांत रहेगा। तो देखिए ये कहीं से छड़ी खोज कर लाया होगा, सूखी डंडी है ये लकड़ी की, तो इससे कहीं ना कहीं करंट को हटा रहा है। और एक चीज़ और नोटिस करेंगे तो इसके पैर के नीचे कोई तख्ता हुआ है जो कि करंट का जो है कनेक्शन नहीं कर पाएगा, यानी कि करंट नहीं लगेगा इससे, तो ये इंसुलेटर का प्रयोग कर रहा है। तो इसी तरह से एक फर्स्ट एडर को इतना समझदार जो है होना चाहिए, ठीक है, ताकि वो फर्स्ट एड अच्छे से किसी को भी दे पाए, ठीक है। चलिए, तो हमने क्या देखा, हमने देखा कि फर्स्ट एड कौन दे सकता है, हमने ये देखा कि फर्स्ट एडर की क्वालिटी क्या-क्या होनी चाहिए। अब हम देखते हैं कि फर्स्ट एड गोल्डन रूल, आपसे ये पूछा जाता है कि फर्स्ट एड का गोल्डन रूल क्या है। तो देखिए इसमें फर्स्ट एड के गोल्डन रूल ये हैं कि काम एंड कंपोज्ड। कहने का क्या अर्थ हो गया कि फर्स्ट एडर को सबसे पहले जो है शांत होना चाहिए, ठीक है, तभी वो कोई काम कर पाएगा। ये नहीं कि हड़बड़ी दड़बड़ी में अगर किसी का खून देख लिया खुद बेहोश होके गिर गया, ऐसा नहीं करना है। हाँ, सिचुएशन को जो है ठीक से ऑब्जर्व करना है और पहली चीज़ को शांत रहना है, ठीक है। फिर उसके बाद है <clears throat> योर ओन सेफ्टी फर्स्ट, यानी कि फर्स्ट एडर को सबसे पहले अपनी सुरक्षा सुनिश्चित करनी होती है, ठीक है। अब कोई डूब रहा है तो ऐसा नहीं कि जाके कूद जाए बेदहाड़ा वहीं पे वो भी डूब जाए, वो पकड़ के डुबा दे, ऐसा नहीं। अब जैसे ही यहाँ पे देखिए ये सबसे पहले अपनी सुरक्षा ये व्यक्ति किया है तभी इसको सुरक्षित कर पाएगा, और यदि अपनी सुरक्षा नहीं करता जाके ये भी जो है पानी में जो है यहाँ नंगे पैर यहाँ चला जाता तो कहीं ना कहीं एक खुद तो मरता ही, इसको भी नहीं बचा पाता। तो इसलिए फर्स्ट एडर को सबसे पहले अपनी सुरक्षा सुनिश्चित करनी जरूरी है।
तीसरा है emergency response system. Emergency response system का ये अर्थ हो गया कि अगर कोई भी वहाँ अलर्टनेस, जैसे कि आप अलार्म बजा सकते हैं या कॉल कर सकते हैं, तो वो सब सारी चीज़ों की हेल्प लेनी चाहिए, ठीक है। Comfort of the injured person, जो इंजर्ड पर्सन है कोशिश हमें ये करना चाहिए कि उसको पहले कंफर्ट जोन में रखें ताकि वो जो है काफ़ी लंबे समय तक सस्टेन कर सके, ठीक है। स्टॉपिंग एनी ब्लीडिंग, यदि ब्लीडिंग हो रही है, हाथ पैर कटा है, सर फूटा है, तो उसकी ब्लीडिंग को रोकने का प्रयास करें, ठीक है। हाथ पैर को, अगर हाथ कटा है तो उसको थोड़ा ऊपर को की ओर कर दें, और दूसरी चीज़ अगर पट्टी वगैरह कर सकते हैं तो उससे हमें बांध देना चाहिए, ठीक है। Immobilisation a person with neck, head और बैक पेन, यानी कि इन सब सिचुएशन में जो है उसको बहुत ज़्यादा घुमाए फिराए ना, ठीक है, उसको आराम से रहने दे, ठीक है। Keeping a first aid kit, first aid kit क्या होती है इसके बारे में हम काफ़ी डिटेल में पढ़ेंगे आगे। ये देखिए फर्स्ट एड किट यही है, यानी कि जिस, जिस बैग में, जिस, जो है बॉक्स में बहुत सारे इक्विपमेंट्स होते हैं, सैनिटाइजर, पट्टी, सीजर, टेबलेट, ये सब सारी चीज़ें, उसी को फर्स्ट एड किट बोलते हैं, ठीक है। तो ये अपने पास होनी चाहिए। तो कुल मिलाकर कहने का क्या अर्थ है कि अगर पूछा जाए कि जो golden rule of first aid क्या है, तो ये सब है golden, rule of first aid, ठीक है। चलिए बच्चे यहाँ पे फिर से वही दिया हुआ है क्वालिटी ऑफ फर्स्ट एडर, तो हमने सारी चीज़ें ऊपर आपसे, अ, डिस्कस की हैं। लीडरशिप होना चाहिए, स्किल होनी चाहिए और ऑब्जर्वेंट नेचर होना चाहिए, अ, गुड जज होना चाहिए, ये सब सारी चीज़ें हमने ऊपर देखी हैं। अब बच्चे इंपॉर्टेंस क्या है, यानी कि फर्स्ट एड अगर आप देते हैं तो इम्पोर्टेंस क्या है अगर आप एक फर्स्ट एडर हैं तो। तो पहली चीज़ ये है कि आपको काफ़ी अपनी जो है कि नेशन की हेल्प करने में सहा, जो है हेल्प करने का मौका मिलेगा। जैसे मान लीजिए कि अगर कभी युद्ध वगैरह होता है तो वहाँ पे आप लोगों की हेल्प कर पाएंगे, आप देखेंगे कि लोगों की जान बचा पाएंगे, ठीक है। और दूसरी चीज़ आप देखेंगे कि अपने घर में, अ, जो है लोगों को सुने ये सिक्योरिटी महसूस करा सकते हैं। कारण यह है कि आप देखेंगे कभी-कभी घर में कोई दुर्घटना घट जाती है तो कहीं ना कहीं आप वहाँ लोगों की हेल्प कर सकते हैं। रिसोर्सेज का जो है आप अच्छे से बचा पाएंगे। जैसे हमारे यहाँ हॉस्पिटल, अ, फैसिलिटी उतनी अवेलेबल नहीं है, तो कहीं ना कहीं आप जो है एक तरह से स्किलफुल अगर रहते हैं तो कहीं ना कहीं चीज़ें जो है बेहतर हो पाएंगी। तो इसकी काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। अब यहाँ देखिए स्कोप ऑफ फर्स्ट एड, ठीक है, स्कोप ऑफ फर्स्ट एड में तीन बातों का ध्यान रखना है, इसे आप जो है याद कर लीजिएगा। पहला है डायग्नोसिस, दूसरा है ट्रीटमेंट, तीसरा है डिस्पोजल। अब डायग्नोसिस का अर्थ होता है कि हमें जो है ये देखना है कि सिचुएशन कैसी है, यानी कि घटना घटी है, यानी कि हाथ पैर कटा है, कि कौन सी मतलब तकलीफ क्या है, कौन सा हमें जो है कि ट्रीटमेंट देना है। उससे पहले हमें ये देखना पड़ेगा कि आखिर में <coughs> कहने का अर्थ ये है कि अगर कोई भी अगर चोट लगी है, कोई इंजर्ड व्यक्ति है, तो उसको लक्षण आपको देखने आने चाहिए कि इसको जो है कि हमें साइंस क्या है इसके, जो है कि इसको दर्द हो रहा है, कि इसकी सांस रुक रही है, बेहोश हो रहा है, ये सब आपको ऑब्जर्व करने आना चाहिए। ट्रीटमेंट का अर्थ हो गया कि किस तरह की सिचुएशन में किस तरह का हमें ट्रीटमेंट देना है, ये सारी चीज़ें हमें पता होनी चाहिए। अब जैसे ब्लीडिंग हो रही है तो हमें ब्लीडिंग के लिए कपड़े बांधने हैं, ये नहीं कि उसे सिर्फ धोना है, ठीक है। अब इसी तरह से हर, अ, जो है कि, अ, अ, चोट लगी है, जो भी, अ, घटना घटी है, अ, वो पेशेंट के हिसाब से उसको हमें ट्रीटमेंट देना है। अगला है डिस्पोजल। डिस्पोजल में क्या अर्थ, इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ यह है कि पेशेंट को रिकवरी के लिए हमें बाकी प्रक्रियाएं अपनानी चाहिए, जैसे कि उसको जो है ट्रीटमेंट जब हम दे दिए तो उसको रिकवरी पोजीशन में रखें और जो है जल्दी से उसे एम्बुलेंस से पहुँचाएँ जो है हॉस्पिटल। अगला और लास्ट इसमें टॉपिक है बच्चे कि फर्स्ट एडर की सुरक्षा के लिए क्या कोई नियम कानून भी हैं। देखिए बहुत सारे लोग ये डरते हैं कि यदि हम किसी की जान बचाएंगे तो हमारे ऊपर, हमारे ऊपर पुलिस कार्रवाई हो जाएगी, हमारे ऊपर केस मुकदमा हो जाएगा, या कई तरीके से जो डर होता है किसी भी व्यक्ति को, इसलिए वो लोगों की जान नहीं बचा पाता है। तो देखिए इसमें ना गवर्नमेंट ने फर्स्ट एडर की सुरक्षा के लिए कई सारे नियम कानून बनाए हैं जो आपको जानने बहुत ज़रूरी हैं। तो पहली चीज़ तो ये है कि protect from civil and criminal liabilities, यानी कि यदि आप किसी की जान बचाते हैं तो आपके ऊपर किसी भी तरीके का सिविल और क्रिमिनल ऑफेंस नहीं हो, होगा, यानी कि आपके ऊपर किसी भी तरह की कानूनी कार्रवाई नहीं होगी। दूसरा है no demand for medical expense, यानी कि यदि आप व्यक्ति को लेकर हॉस्पिटल पहुंचते हैं तो वहाँ पे देखिए हॉस्पिटल का काम ये है ना कि वो तुरंत वो विद इन, अ, सम आवर्स जो है वो ट्रीटमेंट शुरू करेगा, लेकिन आपसे कोई भी पैसा चार्ज नहीं करेगा, वो फ्री में देगा। ये रूल हैं, ठीक है, ये इंडियन गवर्नमेंट के रूल हैं, ठीक है। अगला है trial examination to be done over a single occasion, यानी कि आप क्या करेंगे, आपसे ऑनलाइन जो है हो सकता है पूछा जाए चीज़ें, या आपको किसी भी तरीके से दबाव डाल करके किसी भी तरीके का जांच वगैरह के लिए नहीं कहा जा सकता। अगला है कि अगर आप किसी की जान बचाते हैं तो कई सारे जो है आप देखेंगे कि अभी पुरस्कार दिए जा रहे हैं, तो स्टेट गवर्नमेंट जो है जान बचाने वालों को पुरस्कार भी देती है साल के अंत में, ठीक है। उसके बाद अगला है no compulsion to reveal personal contact detail, यानी कि जब आप किसी की जान बचाते हैं तो पुलिस यदि कुछ पूछना चाहती है तो वो सिर्फ घटना से रिलेटेड चीज़ें पूछेंगी, आपसे कोई भी आपकी पर्सनल डिटेल या पर्सनल कंटेक्ट नंबर नहीं पूछेगी। यदि पूछती है तो आप कहें उसे कि आप ये गलत कर रहे हैं। आप उन्हें अगर आप एक बार आप कह देंगे कि जो हमारे फर्स्ट एडर के ला है Indian first aid manual 2016, Indian first aid manual 2016 में ये प्रावधान है कि आप हमसे कोई डिटेल नहीं ले सकते, तो खुद डरेंगे, वो नहीं पूछेंगे, ठीक है। नो डिटेंशन ऑफ हॉस्पिटल, आपको हॉस्पिटल में अनावश्यक रोका नहीं जाएगा। कहने का कुल अर्थ ये है बच्चे कि आपके लिए इतने प्रावधान किए गए हैं कि यदि आप किसी की जान बचाते हैं किसी भी तरीके से तो आपके ऊपर किसी भी तरह का खतरा कुछ भी नहीं आएगा, ठीक है। ये गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
ठीक है। तो ये सब कानून जो है, ये अपने अधिकार जो है आपको जानने बहुत ही ज़रूरी थे, ठीक। सुप्रीम कोर्ट ने भी कई सारे प्रावधान किए हैं, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि किसी भी फर्स्ट एडर को जो है राज्य सरकार जो है सुरक्षा देगी, किसी भी तरीके की परेशानी जो है फर्स्ट एडर को नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो ये सब सारी चीज़ें हैं बच्चे, आपको याद रखना चाहिए और जानना चाहिए और लोगों की हेल्प करनी चाहिए। तो बाकी की जो, अ, चीज़ें हैं हम आगे देखेंगे, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही। तो ठीक है, अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, जय हिंद।